हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी बड़ी ही आसानी से vocab सीख सकते हैं। अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि मैं इसमें Mnemonics टेक्निक के साथ साथ एक्स्ट्रा क्या करवाता हूँ, तो पिक्चर टेक्निक का यूज करता हूँ, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद आए। और उसके अलावा मैं हो सके तो इंसिडेंट या फिर कोई स्टोरी के फॉर्म में भी आपको चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहे। जब आप exam देने जाओ तो आपको चीज़ें स्ट्राइक कर जाए, जब क्वेश्चन देखो तो आपको याद आ जाए कि सर ने ये Mnemonics या ये पिक्चर बताया था या इंसिडेंट बताया था, ऐसे बताया था कि चीज़ें आपको क्लियर रहे और आप उसको आंसर कर पाओ, ठीक है। सिर्फ हम इसमें vocab डिस्कस नहीं करते, उसका प्रैक्टिस भी करते हैं। और किससे करते हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। आपको पता होगा, आपने रिसेंट exam दिए होंगे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन vocab के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो हमारी ये क्लास आपको बता दूं कि डेली 5 पी एम पे होती है, Monday to Friday. Saturday special class होती है, जो आप कमेंट करते हो कि इस टॉपिक पे मुझे दिक्कत है तो मैं उस पर बेस्ट लाता हूँ, ठीक है। और आपको पता है english grammar भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है english में, ठीक है, exam में english के लिए, तो हम उसके भी इंपॉर्टेंट रूल डिस्कस करते हैं। अगर आप हमारे क्लास के साथ बने रहो तो आपको आगे पता चलेगा कि हम क्या करते हैं इसमें नया, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है करिश्मा। करिश्मा मतलब क्या होता है, प्रतिभा, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति हो जिसके अंदर बहुत सारी प्रतिभा हो, ठीक है, बहुत सारा गुण हो, उसको आप कोई भी काम देते हो, कठिन से कठिन काम, उसके अंदर प्रतिभा होती है तो वो क्या कर देता है, बड़ी जादुई ढंग से उसको सॉल्व कर देता है। तो आप क्या होते हो, भौचक्के हो जाते हो, बोलते हो वाह इसने तो करिश्मा कर दिया है, ऐसा करिश्मा मैंने पहले नहीं देखा था। तो वही करिश्मा है, ठीक है, वही है प्रतिभा, जिसका प्र-, जिसके पास प्रतिभा हो उसी को बोलते हैं करिश्मा, ठीक है। इसके Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा चार्म, मैग्नेटिज्म, फैसिनेशन, ठीक है। आप सोचो मैग्नेटिज्म कैसे आएगा, मैग्नेट, अगर आपके अंदर प्रतिभा होगी तो लोग को क्या करोगे आप, अट्रैक्ट करोगे, ठीक है, मैग्नेट की तरह, चुंबक की तरह अपने तरफ आकर्षित करोगे, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे, रिपल्सन, अनप्लीजेंट, मतलब क्या है, आप में रुचि नहीं है और रुचि है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट वर्ड जानते हैं। नेक्स्ट वर्ड है चौविनिज्म। चौविनिज्म मतलब क्या होता है, कट्टरता। आप जानते हो कट्टर लोगों को देखा होगा कि जो किसी भी चीज को पक्ष में रहते हैं, एक चीज के पक्ष में रहेंगे तो वही चीज रहेंगे, ठीक है। कोई अपने कास्ट के प्रति पक्ष में रहता है, ठीक है, कोई अपने रिलीजन के प्रति रहता है, ठीक है, कोई किसी ईगो के प्रति रहता है, तो उसको भी बोलते हैं चौविनिज्म, ठीक है। जिलॉटरी, ये इसके Synonyms हो गए, ठीक है। जिंगोइस्ट, बाइगॉट, ये सब क्या है, इसके Synonyms हैं, ठीक है। पहले होता था कि पहले लड़कियों को तलवारबाजी करने नहीं दी जाती थी, वो भी एक कट्टरता ही थी, ठीक है, सिर्फ मेल लोग ही कर सकते थे, उसको बोलते थे मेल चौविनिस्ट, ठीक है। चलिए Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा फेयर, इम्पार्शियल। फेयर मतलब क्या होता है, निष्पक्ष, ठीक है, जो कि कोई पक्षपात ना करे, सब बराबर हो उनके लिए, ठीक है। तो यही हो जाएंगे इसके एंटोनिम्स। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, आप पिक्चर भी देख सकते हो तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये लड़की से तलवार मांग रही है तो ये बंदा नहीं दे रहा है, कह रहा है लड़कियों के लिए तलवार नहीं है, तो ये क्या है, मेल चौविनिस्ट में, ठीक है। चलिए आई होप आपको क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है चाइड। चाइड मतलब होता है डांटना, ठीक है। ये वर्ड मैंने आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में दो तीन बार करवा रखा है, ठीक है। तो ये इजी वर्ड है, आपको आई होप क्लियर होंगी चीजें। Chide, rebuke, scold, reprove, admonish, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। इसको, इसको आप ऐसे याद कर सकते हो, चाइड से याद रख लो चिढ़ाना। अगर आप किसी को चिढ़ाते हो, ठीक है, आपसे कोई सीनियर उसको चिढ़ा दो तो क्या होगा, आपको डांट लग जाएगी, डांट फटकार लग जाएगी, ठीक है। तो चाइड मतलब डांटना, ये ऐसे याद रखना। चाइड से ऐसे याद रखना कि मैंने किसी को चिढ़ा दिया, हमसे बड़े थे कोई, बड़े लोगों को मैंने चिढ़ा दिया तो फिर क्या हुआ, मुझे क्या लगी, तो डांट लगी, ठीक है। आप इस चीज को करके देखना, किसी बड़े इंसान को चिढ़ा के देखना, ठीक है, तो फिर आपको डांट अच्छे से लग जाएगी, तो आपको याद रहेगी चीजें, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा प्रेज, कंप्लीमेंट, ठीक है, मतलब प्रशंसा करना, आपकी तारीफ करना, ठीक है, यही सब हो जाएंगे इसके एंटोनिम्स, ठीक है। अब देख पा रहे हो यहाँ से कि Salman Khan chide Saif Ali for misbehaving in Bigg Boss house, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है चूजी, चयनात्मक। ये मैं आपको ओ डब्ल्यू एस में करवा चुका हूँ, ठीक है, प्रीवियस क्लास में भी करवा चुका हूँ, ठीक है। तो कौन सा बंदा होता है चूजी, जो बार बार हर चीज को सेलेक्ट करे, तो सेलेक्टिव, फास्टिडियस, पार्टिकुलर, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अब देख पा रहे होंगे इस बंदे को कि बहुत ही चूजी कह रहा है कि मैं नहीं, मुझे वेजिटेबल्स नहीं खाते, मुझे तो बर्गर खाने हैं, पिज्जा खाने हैं, तो क्या है, बहुत ही चूजी किस्म का है, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा अनडिमांडिंग, इजी टू प्लीज, ठीक है। अगर आप जब हॉस्टल जाते हो, ठीक है, और एक साल रह लो फिर वापस घर आओ, तो फिर आप अनडिमांडिंग हो जाते हो, आपको जो भी चीज़ मिलती है, आप कोई भी नई चीज़ की डिमांड नहीं करते, आपको चीज़ें अच्छे लगने लगती है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे रिलेट कर लोगे। आप अगर डे टू डे लाइफ से वर्ड को रिलेट करते हो तो आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद रहेंगी, ठीक है। Mnemonics बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। चलिए आई होप आपको क्लियर हो गई हो, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कोरस। कोरस मतलब होता है सहगान, ठीक है। आपने कोरस सॉन्ग सुना होगा जिसमें ग्रुप, एक ग्रुप गाते हैं, ठीक है, ग्रुप मिलके गाते हैं, सिंगिंग ग्रुप को ही बोलते हैं chorus. All together with one voice, ठीक है, एक ही आवाज में गाते हैं, उसी को कोरस कहते हैं। आपने कोरस सॉन्ग बहुत सारे सुने होंगे, ठीक है, जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं और एक ही गाने को गाते हैं मल्टीपल वॉइस में, ठीक है। तो एक साथ जब गाते हैं तो उसी को बोलते हैं कोरस, ठीक है। चलिए इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो डिस्कॉर्ड, डिसहार्मोनी, मतलब क्या होता है, कलह, ठीक है, अलग अलग गाना, ठीक है, जो एक साथ ना हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे फिगर से कि सब एक साथ एक स्वर में गा रहे हैं, तो इसी को बोलते हैं कोरस, ठीक है। आप कोरस सॉन्ग भी सुने होंगे तो आपको चीजें क्लियर होगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट, जैसा आपको पता है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आता है, तो आज का जो पहला ओ डब्ल्यू एस है वो है बाई सेंटेनियल। बाई सेंटेनियल मतलब क्या होता है, 200 साल का, ठीक है। बाई मतलब दो होता है, ठीक है, सेंटेनियल मतलब 100 साल, ठीक है। तो जो 200 साल में आए, ठीक है, 200 एनिवर्सरी को ही बोलते हैं बाई सेंटेनियल, मतलब 200 साल का, ठीक है। कोई भी चीज अगर 200 साल में हो तो उसी को बोलते हैं बाई सेंटेनियल, ठीक है। बाई से दो आप याद रखना तो आपको चीजें आसानी से याद हो जाएगा। सेंट आपको पता है 100 के लिए होता है, तो 2 इंटू 100, एनियल आपको पता है एनिवर्सरी के लिए, तो दो सौवां एनिवर्सरी होता है, उसी को बोलते हैं बाई सेंटेनियल, ठीक है। तो आप चीजों को तोड़ोगे तो आपको चीजें क्लियर होती चली जाएगी। बाई मतलब दो, सेंट मतलब 100, आप परसेंटेज पढ़ते हो ना तो प्रति 100 पे, तो सेंट मतलब 100, तो टू इंटू सौ टू हंड्रेड, एनियल मतलब एनिवर्सरी, ठीक है। तो आपको चीजें ज्यादा समय तक याद रहेगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बाइएनियल। बाइएनियल मतलब है द्विवार्षिक, ठीक है, हैपनिंग एवरी सेकेंड ईयर, जो हर 2 साल पे हो उसी को बोलते हैं बाइएनियल, ठीक है, द्विवार्षिक। बाई अभी ही बताया, दो होता है, एनियल मतलब जो वर्ष में हो, ठीक है, तो 2 वर्ष में जो हो उसी को बोलते हैं द्विवार्षिक, ठीक है। ये सब चीजें इजी है, आपको क्लियर होंगी चीजें, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बाइगॉट, ये भी अभी आपको पढ़ाया, ठीक है, अभी ही पढ़ाया इसका सिनोनिम सेंटिमेंट मतलब क्या होता है, कट्टर व्यक्ति जो एक ही सिद्धांत को आगे तक बढ़ाए, ठीक है, वही बोलता है कट्टरवादी, ठीक है। A person who is intolerant towards those holding different opinion, ठीक है, ऐसा व्यक्ति जिनको अपने ओपिनियन के अलावा अगर कोई और ओपिनियन कोई बता दे तो उसके प्रति क्या होता है, इंटॉलरेंट, उसको सह नहीं सकते, तो इसी को बोलते हैं कट्टर लोग, ठीक है। चलिए आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, अब पहले भी करा रखा है अभी, ठीक है, सीनो एंडो में। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बाइलिंगुअल, ठीक है, बाई मतलब अभी बताया दो, और लिंगुअल होता है लैंग्वेज से रिलेटेड, ठीक है, लिंगुअल मतलब लैंग्वेज, तो क्या होता है द्विभाषिक, मतलब जिसको दो भाषा आता हो, ठीक है। A person who can speak only two language, जो सिर्फ दो भाषा बोल सकता हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं बाइलिंगुअल, ठीक है। अब देख पा रहे हो ये है होला और ये है हेलो, ठीक है। अब बताना कि होला किसमें कहते हैं, फ्रेंच में कहते हैं या स्पेनिश में बोलते हैं, ठीक है, या पोर्तुगीज में बोलते हैं, ठीक है, होला। अब बताना, ठीक है, आपको मैं बता कि होला शायद स्पेनिश और पोर्तुगीज में सेम ही होता है, ठीक है, और हेलो आपको पता है english में, तो आप कमेंट में बताना कि ये कौन से लैंग्वेज में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बायोडिग्रेडेबल, मतलब क्या है कि प्राकृतिक तरीके से जो सड़नशील हो, ठीक है, ये चीजें आपने बचपन से पढ़ती आ रही होगी, बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल, ठीक है, साइंस में आपने बड़े अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है। तो capable of being decompose by biological agent, ठीक है, स्पेशली बैक्टीरिया, ऐसा पदार्थ जो कि डिकम्पोज हो जाए बायोलॉजिकल एजेंट से। और बायोलॉजिकल एजेंट क्या होते हैं, स्पेशली बैक्टीरिया ही होते हैं, ठीक है। जो चीज़ अगर आप किचन का सामान देखो, फ्रूट्स वगैरह, तो वो क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल होते हैं। बुक्स के पन्ने वगैरह क्या होते हैं, बायोडिग्रेडेबल होते हैं, जिसको अगर आप मिट्टी में रख दो तो वो सड़ जाता है और गल के मिट्टी में फिर से वापस मिल जाता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होता है, प्लास्टिक बैग्स, ठीक है, बोतल, इन सबको रख दो तो सदियों तक वैसे के ही वैसे ही रह जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज का जो पहला ईडियम है वो है एज्यूम एयर्स, और यही मैंने आपको कल होमवर्क दिया था, ठीक है। आपने लिमिटेड टाइम के बाद कमेंट किया था तो मैं आपके कमेंट आज इंक्लूड नहीं कर पाया, पर सबने सही सही आंसर किया था। तो अगर आप हवा में हो तो क्या होता है, श्रेष्ठता का बखान, ठीक है, प्रिटेंड सुपीरियरिटी। अगर आप हवा में उड़ने लगो, ठीक है, ऐसे एग्जाम्पल लो कि जैसे ये हवा में उड़ रहे, तो जो लोग जमीन पे हैं, ठीक है, जो छोटे छोटे बच्चे, जो लोग आम लोग जमीन पे होंगे, तो उनको क्या मानेंगे कि हम, मैं उनसे सुपीरियर हूँ क्योंकि मेरे अंदर पावर है कि मैं हवा में उड़ रही हूँ, ठीक है। तो एज्यूम एयर मतलब ये होता है खुद का श्रेष्ठता का बखान करना, ठीक है, खुद को बताना कि मैं बहुत ज्यादा श्रेष्ठ हूँ। अगर आप देख पा रहे हो कि कहीं पे कोई रिच पर्सन होता है, लग्जरी कार से, बी एम डब्ल्यू से आएगा, किसी स्लम एरिया में जाएगा, ठीक है, मान लो कि ये बी एम डब्ल्यू था, किसी स्लम एरिया में जाएगा तो अपने आप को रिच कहेगा। अगर किसी बच्चे ने स्लम एरिया किसी से छू दिया तो उसको ऐसे ट्रीट करेगा जैसे कि वो सबसे श्रेष्ठ हो, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं एज्यूम एयर, ठीक है, हवा में उड़ना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एट अ लॉस, ठीक है। एट अ लॉस मतलब क्या होता है, निर्णय लेने में असमर्थ, ठीक है, अनेबल टू डिसाइड। ऐसा व्यक्ति जो डिसाइड ना कर पा रहा क्या करना नहीं कर पा रहा है, देख पा रहा हूँ इस व्यक्ति को कैसे सर खुजला रहा है, मतलब खो गया कुछ, ठीक है। अगर आपको कोई चीज खो जाता है तो फिर आप डिसाइड नहीं कर पाते हो कि अरे अब इसके बिना कैसे काम चलाएं, ठीक है। आपको कहीं जाना है, ट्रेन से ट्रेवल करना है, ठीक है, और आपका ट्रेन का टिकट खो गया, तो क्या होता है, आप निर्णय लेने में असमर्थ हो जाते हो कि ट्रेन में बैठे या ना बैठे, अगर टीटी ने पकड़ लिया तो फाइन हो जाएगा, ठीक है। तो आप उस समय क्या होता है, अनेबल टू डिसाइड होते हो, ठीक है। तो आप ऐसे करके रिलेट कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एट ए स्ट्रेच, मतलब होता है लगातार, कंटिन्यूअसली, ठीक है। और आप किसी चीज को स्ट्रेच करते हो, अपने बॉडी को ही जब मेडिटेशन करते हो या एक्सरसाइज करते हो तो स्ट्रेच करते हो, तो आप ऐसा नहीं होता कि थोड़ा सा स्ट्रेच करते हो और छोड़ देते हो फिर आप गिर जाओ, तब उसको लगातार स्ट्रेच करते हो पूरे एक्सटेंड तक, जहां तक आप कर पाओ, ठीक है। तो इसी का मतलब होता है एट ए स्ट्रेच, मतलब लगातार कोई भी चीज कंटिन्यूअसली हो रही हो तो एट ए स्ट्रेच होती है, ठीक है। सी कैन डू, देख पा रहे हो इसको, तो इसके लिए लिखा है she can do hundred pushups in a stretch, मतलब लगातार सौ पुशअप्स कर सकती है। ऐसा नहीं कि रोक रोक के करेगी, दो अभी किया फिर कह रही कि नहीं मैं रेस्ट करूंगी, एक घंटे बाद करूंगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है लगातार कर रही है, एट ए स्ट्रेच है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है एट एनी कॉस्ट, मतलब क्या है, किसी भी परिस्थिति में, अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस, ठीक है, किसी भी कॉस्ट पे, ठीक है, मतलब किसी भी सर्कमस्टेंसेस पे। अगर आपने अपनी पत्नी को, आप कपल हो, ठीक है, मैरिड कपल हो, अगर आपने अपनी पत्नी को कोई ज्वेलरी नहीं दिया महँगी, तो क्या कहेगी कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती किसी भी कॉस्ट पे, ठीक है, कोई भी कीमत हो, आप तुम कुछ भी दे दो, महँगी से महँगी चीज भी दे दो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी क्योंकि मुझे जो पसंद आई थी तुमने नहीं दिलाया। तो वही होता है एट एनी कॉस्ट, कोई भी कीमत लगा लो या कैसी भी परिस्थिति हो, ठीक है, तो अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस, ठीक है। और एक और होता है, ठीक है, यहीं पे बता दूं, तो cost and arm and leg, मतलब क्या होता है कि बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है, इतना एक्सपेंसिव था कि आपने अपने आर्म को भी बेच दिया और एक लेग को भी बेच दिया, फिर भी उस चीज को ना चुका पाए, ठीक है, तो वही होता है to cost an arm and leg, ठीक है। ये बोनस ईडियम था आपके लिए आज के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एट बेक एंड कॉल, ठीक है, इशारे पर नाचने वाला, दूसरों के संकेत पर चलना, ठीक है। At his disposal to be dominated by someone, ठीक है, अरे किसी ने आपको कॉल किया और आप तुरंत पहुँच जा रहे हो, ठीक है, कहीं भी हो तुरंत पहुँच जा रहे हो, तो जानते होंगे वो कौन पर्सन है, देख पा रहे होंगे हाथ से भी कि अगर आपकी पत्नी ने कॉल किया, ठीक है, कॉल से याद रखो कि पत्नी का कॉल आया, बेक से याद रखो बीबी का कॉल आया, तो क्या करते हो आप, ठीक है। तो अब क्या होता है, अगर आपकी पत्नी का कॉल आ जाए, बेक से याद रख लो आप बीबी, अगर आपकी बीबी का कॉल आ गया तो आप जहाँ होते हो वहां से चले आते हो, उनके इशारे पे नाचते हो, ठीक है। तो वही होता है एट बेक एंड कॉल, मतलब इशारे पे नाचने वाला, दूसरे के संकेत पे चलने वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो माफ़ी चाहूँगा कि अगर कैमरे पे आप नहीं देख पा रहे होंगे तो थोड़ा सा कैमरे का इशू हो चुका है, ठीक है, तो आप एडजस्ट कर लो आज के लिए, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है नेक्स्ट क्या होता है, हमारा पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ओपन करते हैं, ठीक है। तो जब पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, तो उसमें से निकलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स, किस चीज के, तो english grammar के, जिसका हेल्प से हम क्या करते हैं, जिसके हेल्प से हम करते हैं एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करते हैं, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल तो डिस्कस कर नहीं सकते, क्लासेज बहुत लंबी हो जाएगी और आपको चीजें समझ में ना आएगी, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, डेली एक एक रूल को डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने तीस रूल डिस्कस कर ली है, आज थर्टी फर्स्ट रूल डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैं एक रूल इसलिए बताता हूँ कि आप उस पर बेस्ट क्वेश्चन को प्रैक्टिस भी कर लो ताकि आपकी चीजें क्लियर हो जाए और आपको कभी भी इसमें समस्या ना आए, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है कि the present perfect continuous tense is used for an action that began in past time and still going at the same time of speaking. It is used with adverbial of time introduced by since, for and how long. ठीक है, सिंपल सी बात कह रहा है कि अगर कोई भी कार्य पास्ट में हो रहा हो, ठीक है, पास्ट में हो रहा था और अभी तक चल रहा है, जब मैं बोल रहा हूँ तब तक चल रहा है, तो उसमें हम कौन सा Tense यूज करते हैं, तो परफेक्ट, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense का यूज करते हैं। और उसके साथ क्या क्या इंट्रोड्यूस होता है, सिंस, फॉर और हाउ लॉन्ग लगा होता है। तो आप पहचानोगे कैसे, उसमें सिंस, फॉर और हाउ लॉन्ग लगा हो, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो सेंटेंस है कि how long are you working, ठीक है, इन दिस ऑफिस होगा, ठीक है, यहाँ पे इन दिस ऑफिस। तो आप देख पा रहे हो कि आप उससे पूछ रहे हो लेकिन वो काम अभी भी कर रहा है, ऐसा थोड़े था कि वो उसने पास्ट में किया था और अब नहीं कर रहा है काम, तो पास्ट से अभी तक कर रहा है, ठीक है। तो अभी पता है कि पास्ट से अभी तक करेगा तो क्या होगा, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense का यूज करेंगे, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, how long have you been working in this office, ठीक है। आपको समझ कहाँ से आई कि इसमें परफेक्ट लगेगा, ये देखो हाउ लॉन्ग, अभी बताया कि सिंस फॉर हाउ लॉन्ग लगाओ, तो how long have you been working in this office, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई। तो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है कि नेक्स्ट हमारा क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो क्वेश्चन आंसर के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे cgl 9 दिसंबर के शिफ्ट 3 की, ठीक है, 2020 की। तो पहला क्वेश्चन है, आपको Synonyms बताना है इनकाउंटर के लिए, 10 सेकेंड मिलेंगे, चार ऑप्शन है, स्टार्टिंग, अवॉइडेड, आउटसाइड, एक्सपीरियंसिंग, ठीक है। आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का भी, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप आपको आंसर अभी तक आप लोगों ने कर दिया होगा, आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो मैं बता दूं कि इसका जो सही आंसर होगा इनकाउंटर्ड का, इनकाउंटर का जो सही Synonyms हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 एक्सपीरियंसिंग, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इस सेंटेंस में भी एक्सपीरियंसिंग, ठीक है। इनकाउंटर मतलब क्या होता है, अनुभव, ठीक है। एक्सपीरियंस मतलब क्या होता है, अनुभव होता है, और इनकाउंटर मतलब आप चीजों को जब इनकाउंटर करते हो तो आपको अनुभव होता है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या लिख सकते हो, Synonyms इसके लिख सकते हो, कम अक्रॉस, ठीक है, कम अक्रॉस, ठीक है, बोल सकते हो, फेस बोल सकते हो, ये सब इसके क्या है, Synonyms है। स्टार्टिंग आपको पता है, स्टार्टिंग मतलब क्या होता है, शुरुआत। अवॉइडेंट मतलब क्या होता है, बचना या टालना, ठीक है, अवॉइड करते हो कोई भी चीज को, टालते हो, ठीक है। इसके लिए एक इडियम भी है, ठीक है, कीप एट, ठीक है, आगे क्या है आप कमेंट में जरूर बताना है, ठीक है। आउटसाइड मतलब बाहर ही होता है, एक्सटर्नल, फॉरेन इसको बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको इडियम बताना है ग्रीन हॉर्न के लिए, ठीक है। ये मैंने आपको करवा रखा है प्रीवियस क्वेश्चन में, ठीक है, तो आपको आसानी होगी करने में, ठीक है। ओवर इंथुजियास्टिक, ठीक है, इनएक्सपीरियंस, सिक, जेलस, ठीक है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है, इनएक्सपीरियंस। अगर आपके हॉर्न हरे हरे हैं मतलब नए नए हैं तो क्या है, आप इनएक्सपीरियंस हो, ठीक है। ये मैंने करवा रखा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। मर्डर ऑफ एन इन्फेंट, ठीक है, चार ऑप्शन है, इन्फेंटिसाइड, फेटिसाइड, सेक्रीफाइस, फोर्टिसाइड, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, आई होप आपको चीजें क्लियर होगी, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, तो आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इन्फेंट देखा होगा तो यहाँ पे दिख रहा होगा इन्फेंटिसाइड, ठीक है। फेटिसाइड और फोर्टिसाइड मतलब होता है भ्रूण हत्या, ठीक है, फीटस में ही उसकी हत्या कर दी जाती है। सेक्रीफाइस आपको पता ही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है हमें वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। दस सेकंड मिलेंगे। स्ट्रॉन्ग हॉस्टिलिटी, चार ऑप्शन है, एनो एनोनिमिटी, एनिमोसिटी, कॉमिटी, ठीक है, और एनिमलिस्टिक, एनिमलिस्टिक, ठीक है। हाँ, तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एनिमोसिटी, ठीक है, मैंने ये बता रखा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा, सिनोनिम्स बताना है चेरी का। चार ऑप्शन है, कॉन्फिडेंट, कॉशियस, कीन, फेरवेंट, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर करिएगा कमेंट बॉक्स में। आई होप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही सिनोनिम्स होगा चेरी का वो कौन सा हो जाएगा, तो हो जाएगा कॉशियस, ठीक है। चेरी कॉशियस मतलब क्या होता है, सतर्क, ठीक है। आप बोल सकते हो इसको अलर्ट, और क्या बोल सकते हो, अवेयर, ठीक है। चेरी मतलब परत भी होता है, ठीक है, एक मतलब इसका परत भी होता है। जब परत पे परत होगा मतलब कोई सतर्कता बरत रहा है, ठीक है। आप कदम बार बार रख रहे हो, फूक फूक के परत पे परत चढ़ रही है, तो इसका एक और मतलब होता है चेरी का मतलब परतें भी होती है, ठीक है, और कॉशियस भी होता है। कॉन्फिडेंट आपको पता है, कॉन्फिडेंट कौन होता है, आत्मविश्वासी, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो परसुएडेड, परसुएडेड, ये इसके सिनोनिम्स। कीन आपको पता है, कीन मतलब क्या होता है, उत्सुक। कीन का ही सिनोनिम्स है फेवरेट, ये दोनों क्या है, सीनो है, ठीक है। कीन मतलब उत्सुक होता है, आप इसको बोल सकते हो ईगर, और क्या बोल सकते हो, आर्डेंट बोल सकते हो, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है एंगर का, बहुत ही इजी है, ठीक है। चार ऑप्शन है, कंफर्ट, प्लेजर, फरी, एग्नी, ठीक है। ये बहुत ही आसान है, आप लोग दो से तीन सेकंड में कर पाओगे आंसर, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो एंगर मतलब क्या होता है, क्रोध, क्या होता है एंगर मतलब? क्रोध। अब तो कर दिया होगा, तो इसके जो सिनोनिम्स हो जाएगा वो हो जाएगा फरी, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, रेज बोल सकते हो, ठीक है, फरी भी होता है, रेज होता है, रैथ भी होता है, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ प्रीवियस क्लासेस में, ठीक है। कंफर्ट आपको पता है आराम, ठीक है, ईज, रेस्ट, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। रिलीफ, प्लेजर आपको पता है, प्लेजर मतलब होता है आनंद, इंजॉयमेंट, ठीक है, गस्ट, चलिए एक लिख देता हूँ गस्ट, और एक आप नहीं जानते होगे कोजीनेस, कोसीनेस, ठीक है। और एग्नी आपको पता है, एग्नी मतलब क्या होता है, पीड़ा, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो पेन, ठीक है, पेन बोल सकते हो, एंग्विश बोल सकते हो, ये सब मैं करवा रखा हूँ, ठीक है। तो ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है, आपको एंटोनिम्स बताना है, ठीक है, इरेजोल्यूट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, वेरिएंट, डिसीसिव, डिफॉल्ट, हार्श। बड़ी आसानी से आप एलिमिनेशन के माध्यम से भी कर पाओगे और आपको ये चीज आती भी होगी, ठीक है, ठीक है। चलिए, इरेजोल्यूट मतलब क्या होता है, अस्थिर, ठीक है, मतलब क्या होता है, इनडेसिव, इनडिसीसिव। तो अब आप आंसर कर पा रहे होंगे कि इसका जो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, डिसीसिव, ठीक है। चलिए, और एक और मैं बता दूं, इनडिसीसिव और क्या होता है, नर्वस, ठीक है, नर्वस, ये भी इसके सिनोनिम्स होता है। वेरिएंट आपको पता है, वेरिएंट मतलब क्या होता है, प्रकार, काइंड, ठीक है। अगर आप टीवी सीरीज वगैरह देखते हो तो आपको पता होगा कि वेरिएंट वेरिएंट होते हैं, इसको आप काइंड बोल सकते हो, स्पीसीज भी बोल सकते हो, ठीक है, स्पीसीज भी होता है, और क्या होते हैं, ठीक है। और डिफॉल्ट का मतलब आपको पता है, निर्णय, डिफॉल्ट मतलब क्या होता है, अभाव, ठीक है, डिफॉल्ट मतलब अभाव होता है। अगर कोई भी चीज डिफॉल्ट है, जैसा का तैसा, मतलब क्या उसमें कुछ अभाव है, कुछ कमी है, लैक है, ठीक है, कुछ स्कारसिटी है, ठीक है। डिसिसिव मतलब क्या होता है, डिसिसिव, डिसिसिव मतलब होता है निर्णायक, जिस जो डिसीजन वाले हो, ठीक है, डेफिनिट हो, जो चीज डेफिनिट हो, डेफिनेटिव बोल सकते हो इसको, ठीक है। और क्या बोल सकते हो आप, डेफिनेटिव के साथ क्रूशियल भी बोल सकते हो, क्रूशियल हो जो चीज, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स है। और हार्श का मतलब पता ही है आपको, रिजिड, कठोर होता है, ठीक है, रिजिड, स्टिफ, टफ, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपको होमवर्क बताना है ईडियम का मतलब एट डैगर्स ड्रॉन, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे आपके लिए पिक भी दे रखा है, तो आपको कब से कब तक करना है, जैसे कि मैं बताता हूँ फाइव थर्टी से लेके ten P M same day बताओगे तो मैं आपके कमेंट इंक्लूड करूंगा नेक्स्ट, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से जरूर बताएं। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से, कम से कम समय में vocab पढ़ना भी है, प्रीवियस के क्वेश्चन भी उनसे प्रैक्टिस करने हैं, डिस्कस करने हैं, ग्रामर के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस करने हैं, तो आप उन्हें जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।